Pancreatitis जो है वो Pancreas नामक ग्रंथि, जिसको अग्नाशय भी बोलते हैं हिंदी में, इसकी सूजन को बोलते हैं। इसकी सूजन जो है अगर होती है, नॉर्मली Pancreas का जो काम होता है शरीर में वो खाना पचाने वाले एंजाइम, खासतौर से जो कि प्रोटीन को, फैट को, जो कि बहुतायत में मीट में पाए जाते हैं, उन सबको पचाने के लिए एंजाइम्स इसमें से निकलते हैं। इन सारे एंजाइम्स का जो है कि पाचन की वजह से शरीर में जो पोषक तत्व हैं वो एब्जॉर्ब हो पाते हैं, लेकिन किन्हीं कारणों की वजह से अगर इस ग्रंथि में सूजन आ जाती है तो खान पान के साथ साथ इन पौष्टिक तत्वों का शरीर में यूटिलाइजेशन नहीं हो पाता है। साथ ही इस बीमारी की वजह से पेट दर्द, उल्टियाँ, बुखार, पेट का फूलना, पेट में पानी बनना और कभी-कभी सीवियर केसेस में जहरवाद और अन्य अंगों पे असर पड़ने की वजह से जान जाने की भी आशंका रहती है। Pancreatitis के प्रकार डिपेंड करते हैं कि आप किस तरह से इनको क्लासिफाई करना चाहते हैं। एक ऑनसेट के हिसाब से या समय के हिसाब से जिसको बोलते हैं, जो कि बहुत ही जल्दी समय में बहुत ही सीवियर डिजीज होती है, उसको बोलते हैं एक्यूट Pancreatitis. और जो बहुत ही लंबे समय से चली आ रही होती है उसको बोलते हैं क्रॉनिक Pancreatitis. एब्सोल्यूट टर्म में बोलें तो जो चार हफ्ते से पहले होती है उसे बोलते हैं एक्यूट Pancreatitis, जो चार हफ्ते से लंबी चलती है उसे बोलते हैं क्रॉनिक Pancreatitis. इसके कारकों की वजह से या जिस जिनकी वजह से ये होती है उनके हिसाब से भी इन्हें डिवाइड किया जाता है। Pancreatitis के दो मुख्य कारण जो हैं, जो सोसाइटी में भी बहुत कॉमन हैं, पहला तो है पित्त की थैली की पथरी, जो सड़क के कभी-कभी पित्त की नली के द्वारा इनके कॉमन मुख पे आ जाती है, उसे बोलते हैं बिलियरी Pancreatitis. और कॉमन जो यहाँ पे अल्कोहल का यूज होता है उसकी वजह से होती है अल्कोहलिक Pancreatitis. तो पित्त की थैली की पथरी और अल्कोहल, यही दोनों 90% ऑफ केसेस ऑफ Pancreatitis के कारण होते हैं। बच्चों में पेट में चोट लगना मुख्य कारण है Pancreatitis का। बाकी समय के साथ, एज के साथ, सेक्स के साथ ये चीजें तरह-तरह के कारण बदलते रहते हैं। मुख्य जो लक्षण होता है वो पेन होता है, पेट में दर्द। और Pancreatitis के पेन के बारे में कहा जाता है इसका जो दर्द है वो ऐसा होता है कि मरीज जीवन में इससे ज्यादा वर्स्ट या इससे ज्यादा बुरा दर्द कभी महसूस नहीं कर सकता। तो जो मुख्य लक्षण है इसका दर्द है। दर्द के अलावा अकम्पनिंग जो फीचर्स हो जाते हैं वो उल्टियाँ होती हैं, पेट का फूलना होता है, कभी-कभी मरीज जो है आंतों की रुकावट की तरह प्रेजेंट करता है। कभी-कभी शुरुआत में ही अगर कॉम्प्लिकेशन हो जाते हैं तो मरीज मल्टी ऑर्गन फेल्योर, जिसमें कि अन्य अंगों पे भी असर पड़ जाता है, जिसमें Pancreatitis बहुत ही सीवियर होती है और वो हफ्ते भर के अंदर ही एकदम जानलेवा स्थिति में पहुंच जाती है। इसमें मरीज को शुरुआत में ही आईसीयू की, वेंटिलेटर की, इन सब की जरूरत पड़ सकती है। 80% जो केसेस होते हैं वो केवल सामान्य होते हैं, जो कि कुछ टाइम के लिए और मरीज के इलाज, इलाज मिलते ही उनका सुधार शुरू हो जाता है। लेकिन 20% केसेस में ये इस तरह का प्रोग्रेशन रहता है जिसमें मरीज का जान बचाना भी मुश्किल आ जाता है। इस तरह के केसेस में सूजन के साथ साथ Pancreas में सड़न भी पैदा हो जाती है, जिसको बोलते हैं नेक्रोटाइजिंग Pancreatitis. उनके दो मुख्य कारण जो एडल्ट पॉपुलेशन में पाए जाते हैं बहुत ही कॉमन है, खासतौर से अपने नॉर्थ इंडिया में, because ये नॉर्थ इंडियन बेल्ट जो है वो पित्त की थैली के पथरी के लिए भी जानी जाती है। हो सकता है यहाँ की मिट्टी में, खाने में इस तरह के तत्व हों जो हम लोगों में पित्त की थैली की पथरी को बनने का प्रमोट करते हैं। मुख्य कारण है, पहला तो है पित्त की थैली की पथरी। खासतौर से छोटी पथरियां इसमें और ज्यादा नुकसानदेह होती हैं। क्यों? क्योंकि वो पित्त की नली से सरक के आसानी से नीचे तक पहुंच जाती हैं और वहां रुकावट करके अग्नाशय में भी सूजन पैदा कर देती हैं। और दूसरा मुख्य कारण है अल्कोहल। अल्कोहल और पित्त की थैली की पथरियां 90% केसेस में यही कॉमन कारण होते हैं। कुछ केसेस में खासतौर से बच्चों में पेट में चोट लगना, कुछ Pancreas की कंजेनाइटल बीमारियां जैसे सिस्टिक फाइब्रोसिस, एनुलर Pancreas, ये सब बच्चों में कॉमन होती हैं। कभी-कभी कुछ परसेंट केसेस में जो खासतौर से मिडिल एज या ओल्ड एज में Pancreatitis की बीमारी Pancreas के कैंसर का भी शुरुआती लक्षण हो सकती है। कॉम्प्लिकेशंस जो हैं, जैसे कि जो सीवियर 20% केसेस रहते हैं वो तो शुरुआत से ही जटिलताओं में रहते हैं कि अगर अन्य अंगों पे असर पड़ जाता है। ऐसा अधिकतर हर तरह की सीवियर इन्फ्लेमेशन वाली बीमारी में होता है कि उनका दिल पे, गुर्दे पे, सांस पे, फेफड़ों में पानी आना, ये सब असर पड़ता है, जिससे जान बचाना भी मुश्किल हो जाता है। और इस स्थिति में आ, मरीज के इलाज के लिए उसे सपोर्ट देना होता है जिससे अन्य अंगों की भी रिकवरी पॉसिबल हो। आ, बाकी अन्य जटिलताएं जो हैं क्रॉनिक Pancreatitis में ये रहती हैं। कभी-कभी Pancreas जो है उसके नीचे से और बगल से खून की मेन नसें जो कि आंतों का खून लीवर तक ले जाती हैं वो होती हैं, खाने की नली, तो अन्य अंगों के पास की समस्याएं जो रहती हैं कि इन नसों में कभी-कभी थक्का जम जाता है जिसकी वजह से सीवियर ब्लीडिंग हो सकती है। खाने की नली पास होती है उसमें रुकावट हो सकती है। कभी-कभी यहाँ पे पानी की गांठ बन जाती है जिससे लंबे समय के लिए उल्टियाँ होती रहती हैं, आदमी पेट भर खाना नहीं खा पाता है। कभी-कभी साथ में जो पित्त की नली लगी रहती है उसमें भी सूजन या सिकुड़न आ जाती है, जिसकी वजह से मरीज को बार-बार पीलिया होता है या लगातार पीलिया बना रह सकता है। और इन परिस्थितियों में ही मरीज को विभिन्न विधियों द्वारा इलाज और ऑपरेशन की जरूरत पड़ जाती है। सबसे पहले तो है इस तरह का पेन कभी भी हो, बहुत जो आपने कभी पहले महसूस नहीं किया हो, तो आदमी तुरंत ही डॉक्टरी सलाह के लिए जाता है।
डॉक्टरी सलाह में भी इसमें Pancreas की निदान के लिए सबसे पहले तीन चीज़ें होती हैं। क्लिनिकल, कि मरीज की दिक्कतें कैसी हैं, कि मरीज का दर्द जो है इस तरह का है कि वो Pancreas के दर्द से मेल खाता हो। दूसरा है कि दो खून की जांचें होती हैं जो कॉमनली आजकल कराते रहते हैं, एमाइलेज और लाइपेज। अगर ये खून की जांच, मरीज का एक स्पेसिफिक तरह का सिम्टम और कभी-कभी अल्ट्रासाउंड या फिर सीटी स्कैन जांच में Pancreas की ग्रंथि में अगर सूजन आ रही होती है, तो इन तीनों में से अगर कोई दो भी पॉजिटिव होते हैं तो उसको बोलते हैं कि ये Pancreatitis की कंफर्मेटरी है। सबसे पहले एक बार डायग्नोज होने के बाद हमें उसे कारण को देखना होता है कि वो बिलियरी Pancreatitis है या फिर अल्कोहलिक Pancreatitis है या किस तरह की Pancreatitis है। Pancreas की जो है बीमारी, इसमें जो 80% केसेस हैं जो कि माइल्डर केसेस होते हैं वो विद इन अ वीक जो है वो रिजॉल्व होना शुरू हो जाते हैं। शुरुआत में ही मरीज को खाली पेट रखा जाता है, पेट को आराम दिया जाता है और जिससे और खून की नसों द्वारा पानी और खाना दिया जाता है, जिससे मरीज और मेन स्टे जो है इसके ट्रीटमेंट का है वो है पेन रिलीफ। जैसे जैसे पेन रिलीफ रहता है, सूजन धीरे धीरे कम होती है, मरीज की भूख वापस आने लगती है, जो दिक्कतें हो रही होती हैं वो भी बेहतर होने लगती हैं। तो 80% केसेस तो इस तरह के उपचार से सुधर जाते हैं, लेकिन 20% केसेस में जो कि शुरुआत से ही जिनमें सिम्टम लगातार प्रोग्रेस करते रहते हैं, दवाइयों के बाद भी इनमें दिक्कतें बढ़ती जाती हैं, तो उनमें जो है हमें मैक्सिमम सपोर्ट, हर ऑर्गन के लिए सपोर्ट करने की ज़रूरत पड़ती है। ऐसे मरीजों को आईसीयू की ज़रूरत पड़ सकती है और कभी-कभी इनका इलाज लंबा खिंचता है, वो छः-छः महीने तक भी हो सकता है, जिसके दौरान स्टेप वाइज अप्रोच जो डब्ल्यू एच ओ से लेके वर्ल्ड वाइड फॉलो होती है, जिसे हम लोग स्टेप अप, अप अप्रोच बोलते हैं, जिसमें जैसे एक एक सीढ़ी करके चढ़ना। तो सबसे पहले जो है जो सबसे कम इन्वेजिव या जो जिसमें बॉडी का इन्वेजन सबसे कम हो, एक एक स्टेप, जैसे केवल सुई द्वारा पानी निकालना या अंदर जो पानी है, गंदगी है, उसके लिए नलियां डालना, या समय के साथ अगर उससे भी आराम नहीं मिल रहा है तो उससे भी मोटी नलियां डालना, दूरबीन के द्वारा गंदगी को, कीचड़ को या जो भी नेक्रोसिस हो गई है, सड़न पैदा हो गई है, उसे दूर करना। अगर इन सब विधियों से भी आराम नहीं मिलता है तो लास्ट रिजॉर्ट होता है कि हम खुली विधि से ऑपरेशन करें। इस बीमारी से बचने के लिए यही है, एक तो पानी खूब पिएं, संतुलित आहार लें, अल्कोहल, स्मोकिंग, इन सब चीज़ों से दूर रहें और ख़ास तौर से खाने में चिकनाई का प्रयोग कम करें। और कभी भी इस तरह का दर्द होता है या आपको फैमिली में पथरी, पित्त की थैली की पथरी की शिकायत है, अगर आपको भी कभी रूटीन अल्ट्रासाउंड या किसी अन्य बीमारी या अन्य वजह से आपने अल्ट्रासाउंड कराया और उसमें पित्त की थैली की पथरी आती है तो उसको समय रहते ही ऑपरेट करा लेना चाहिए। अगर ये सब प्रिकॉशन लेते हैं तो Pancreatitis के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं।